फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube channel Easy Clear Exam में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम भारत के सबसे महान साम्राज्य मौर्य वंश से संबंधित 200 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करने वाले हैं, जो कि आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में आने की बहुत ही संभावना है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मौर्य वंश से संबंधित वह प्रश्न भी शामिल होंगे जो कि गत परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी की शुरू करते हैं वीडियो को। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही जीके के वीडियो मिलते रहें। फ्रेंड्स, आज के वीडियो का पहला प्रश्न है, मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? तो फ्रेंड्स, मौर्य वंश का जो संस्थापक हैं वह हैं चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने ही मौर्य वंश की स्थापना किया था। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यरोहण कब हुआ था, यानी कि राज सिंहासन पर चंद्रगुप्त मौर्य कब बैठे थे? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है फ्रेंड्स ऑप्शन बी, 322 ईस्वी पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना किया था और राज्यारोहण चंद्रगुप्त मौर्य का हुआ था 322 ईस्वी पूर्व में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य ने निम्न में से किस क्षेत्र में मौर्य वंश की स्थापना किया था? तो मौर्य वंश की स्थापना किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने किस क्षेत्र में? प्राचीन भारत के मगध क्षेत्र में। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मौर्य वंश की स्थापना के साथ ही मगध में किस वंश का पतन हो गया था? तो किस वंश का पतन हुआ था फ्रेंड्स? तो मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। 322 ईस्वी पूर्व में इनका राज सिंहासन पर बैठे थे और इन्होंने नंद वंश का अंत किया था, यानी कि नंद वंश को इन्होंने समाप्त किया था, नंद वंश के शासन को, और मौर्य वंश का शासन स्थापित हुआ था। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्र चंद्रगुप्त मौर्य का गुरु कौन था? तो फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे आचार्य चाणक्य। आचार्य चाणक्य। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। और आचार्य चाणक्य ने ही चंद्रगुप्त मौर्य को एक महान सम्राट बनाया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सर्वप्रथम चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को कौन सा खेल खेलते हुए देखा था? तो फ्रेंड्स, जब चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को पहली बार देखा था तो उस समय चंद्रगुप्त मौर्य राजकीलम नामक एक प्राचीन भारत का खेल था, उसको खेल रहे थे। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी राजधानी कहाँ पर स्थापित की थी? तो फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य की जो राजधानी थी वह थी पाटलिपुत्र। वर्तमान में देखा जाए तो पटना जो है वह प्राचीन काल का पाटलिपुत्र था। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत का एक ऐतिहासिक सम्राट किसे कहा जाता है? यानी कि आपको याद रखना है ऐतिहासिक सम्राट।
तो फ्रेंड्स चंद्रगुप्त मौर्य को ऐतिहासिक सम्राटी की उपाधि दी गई। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत को राजनीतिक रूप से एकबद्ध करने वाला भारत का पहला राजा कौन था? यानी कि भारत को राजनीतिक रूप से इन्होंने एकीकरण किया था और वह था भारत के महान सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य। जिस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्न में से किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को नंदराज का पुत्र बताया गया है? निम्न में से किस ग्रंथ में नंदराज का पुत्र बताया गया है किसको? चंद्रगुप्त मौर्य को। तो फ्रेंड्स वह ग्रंथ है मुद्रा राक्षस। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मुद्रा राक्षस, निम्नलिखित में से मुद्रा राक्षस जो ग्रंथ है उसके आपको बताना है कि रचयिता कौन है। तो friends very very most important question है, बहुत ही ज़्यादा बार यह एग्जाम्स में पूछा गया है, तो आप इसको याद रखिए। मुद्रा राक्षस के जो रचयिता हैं वह हैं विशाख दत्त। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, बौद्ध ग्रंथ महाबोधि वंश में चंद्रगुप्त मौर्य को किस कुल से बताया गया है? तो चंद्रगुप्त मौर्य को महाबोधि वंश बौद्ध ग्रंथ में राजकुल परिवार से बताया गया है। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। किस ग्रंथ के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य शूद्र वर्ण से संबंधित है? तो फ्रेंड्स बौद्ध ग्रंथ का जो महाबोधि ग्रंथ है उसमें जो चंद्रगुप्त मौर्य को बताया गया है कि वह राजकुल परिवार से थे, लेकिन जो कथा सरिता सागर और बृहत कथा मंजरी हैं, इन दोनों ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य को किससे? शूद्र वर्ण से बताया गया है। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उससे पहले कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं फ्रेंड्स। चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति से संबंधित कुछ मत हैं, जिनमें से क्षेमेंद्र कृत परिशिष्ट पार्वन ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को एक मयूर पोषक मुखिया की पुत्री का पुत्र बताया गया है, इसको आप याद रखिए। दूसरा क्या है, मुद्रा राक्षस जिसको विशाख दत्त ने लिखा था, चंद्रगुप्त मौर्य को नंदराज का पुत्र बताया गया है। वहीं पर देखा जाए जो बौद्ध ग्रंथ था महाबोधि, उसमें चंद्रगुप्त मौर्य को किससे? राजकुल से बताया गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चाणक्य ने किस कार्य की पूर्ति के लिए चंद्रगुप्त मौर्य को तैयार किया था? तो फ्रेंड्स चाणक्य चाणक्य जो कि एक महान ज्ञाता थे, जिन्होंने अर्थशास्त्र जो कि वर्तमान में भी उसके कुछ नियमों को भारत में लागू किया जाता है, और उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को नंदवंश के पतन और विदेशी आक्रमण से सुरक्षा, इन दोनों ही कारणों के लिए एक महान सम्राट के रूप में तैयार किया था। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना विजय अभियान कहाँ से प्रारंभ किया था? तो फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना जो विजय अभियान है वह पंजाब और सिंध से प्रारंभ किया था। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के किस शासक को हराया था? Very very most important question है फ्रेंड्स, यूपीएससी के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा बार एग्जाम्स में पूछा गया है। चंद्रगुप्त मौर्य ने जो नंद वंश था मगध में, उसके किस शासक को हराया था? तो फ्रेंड्स वह था घनानंद। घनानंद को चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया था और वहीं से नंद वंश का क्या हुआ था? पतन हो गया था। वहीं से नंद वंश का पतन हो गया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेलुकस निकेटर की सेना को कब हराया था? तो फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य ने सेलुकस निकेटर, जो कि यूनानी शासक सिकंदर का सेनापति था, उसको 310 ईस्वी पूर्व में हराया था। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सेलुकस निकेटर की पुत्री का क्या नाम था जिससे चंद्रगुप्त में चंद्रगुप्त मौर्य ने विवाह किया था? तो फ्रेंड्स, सेलुकस निकेटर जो कि सिकंदर की सेना का सेनापति था, उसकी पुत्री थी हेलेना, जिससे चंद्रगुप्त मौर्य ने विवाह किया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सेलुकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के मध्य युद्ध का वर्णन किस ग्रंथ में हमें मिलता है? तो फ्रेंड्स, वह ग्रंथ है मुद्रा राक्षस। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। फ्रेंड्स, जो यह मुद्रा राक्षस जो ग्रंथ है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है एग्जाम्स के लिए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा बार यह एग्जामों में पूछा गया है और आगामी परीक्षाओं के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सेलुकस निकेटर ने चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में निम्न में से किसे भेजा था? फ्रेंड्स, मेगस्थनीज नामक एक यात्री था जिसको सेलुकस निकेटर ने चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं फ्रेंड्स। चंद्रगुप्त और सेलुकस निकेटर के मध्य युद्ध का वर्णन किसमें मिलता है? मुद्रा राक्षस में। सेलुकस निकेटर ने पराजित होने के पश्चात चंद्रगुप्त मौर्य को कांधार, काबुल, हेरात और मकरान तट दिए थे। सेलुकस निकेटर से चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या प्राप्त किया था? कंधार, काबुल, हेरात और मकरान तट। इनको आप याद रखिए, इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेलुकस को क्या 500 लड़ाकू हाथी भी उपहार में दिए थे। इसके साथ साथ फ्रेंड्स, इसके साथ साथ चंद सेलुकस ने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह भी चंद्रगुप्त मौर्य से किया था। सेलुकस ने मेगस्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। बढ़ते हैं कुछ अगले प्रश्न को देखते हैं फ्रेंड्स।
निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को चंद्रगुप्त मौर्य ने विजित किया था? तो फ्रेंड्स, मालवा को चंद्रगुप्त मौर्य ने विजित किया था, गुजरात को भी विजित किया था, महाराष्ट्र को भी विजित किया था। तो इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य का जो पश्चिम भारत में प्रभाव था उसको प्रमाणित करने वाला शिलालेख कौन सा है? तो फ्रेंड्स, वह शिलालेख है जूनागढ़ का शिलालेख। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जल के संकट से निपटने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य ने किस क्षेत्र में क्या झील का निर्माण किया था? तो फ्रेंड्स, वह क्षेत्र था गिरिनर। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, किस राजा का शासन क्षेत्र अरब सागर से बंगाल की खाड़ी तक फैला था? तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए चंद्रगुप्त मौर्य। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा धर्म स्वीकार किया था? तो फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म स्वीकार किया था। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। जैन धर्म की जो स्थापना है वह ऋषभदेव, जो कि जैन धर्म के पहले तीर्थंकर थे, उन्होंने जैन धर्म की स्थापना किया था। और चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा धर्म स्वीकार किया था? जैन धर्म। इसको आप याद रखिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य का धार्मिक गुरु कौन था? फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य का जो राजनीतिक गुरु थे, जिन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को भारत में विदेशी आक्रमणों से सुरक्षा और नंद वंश के अंत के लिए तैयार किया था, वहीं पर चंद्रगुप्त मौर्य का जो धार्मिक गुरु थे वह थे भद्रबाहु, जिन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को जैन धर्म की दीक्षा दिया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जैन धर्म के सबसे पहले तीर्थंकर कौन थे? तो फ्रेंड्स, जैन धर्म के जो सबसे पहले तीर्थंकर थे वह थे ऋषभदेव। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। इन्होंने ही चंद्रगुप्त मौर्य को जैन धर्म की दीक्षा दिया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जैन धर्म के अंतिम और चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो फ्रेंड्स, चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर स्वामी। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। महावीर स्वामी ने ही पांच महाव्रत दिए थे, जिनमें से सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य था। आप इन पांचों रत्नों को याद रखिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कौटिल्य को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो फ्रेंड्स, कौटिल्य को हम विष्णुगुप्त, चाणक्य, इन दोनों नाम से ही जानते हैं। तो इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आचार्य चाणक्य कहाँ के निवासी थे?
तो फ्रेंड्स आचार्य चाणक्य थे तक्षशिला के निवासी, तक्षशिला विश्वविद्यालय के आचार्य थे। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। चाणक्य यानी कि कौटिल्य का जन्म किस कुल में हुआ था? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए ब्राह्मण कुल में आचार्य चाणक्य का जन्म हुआ था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चाणक्य ने किस ग्रंथ की रचना किया था? तो friends very very most important question है, बहुत ही ज़्यादा बार यह भी एग्जाम्स में आया हुआ है। जैसे कि पहला मुद्रा राक्षस और शकुंतलम और पंचतंत्र और अर्थशास्त्र, यह तीनों ही चारों ही जो ग्रंथ हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं एग्जाम्स की नज़र से। और चाणक्य ने किस ग्रंथ की रचना किया था? उन्होंने अर्थशास्त्र की रचना किया था। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अर्थशास्त्र निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स अर्थशास्त्र जो है इसकी रचना चाणक्य ने किया था, वह शासन के सिद्धांतों से संबंधित एक ग्रंथ है। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उससे पहले कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। फ्रेंड्स अर्थशास्त्र ग्रंथ से संबंधित अर्थशास्त्र में फ्रेंड्स पंद्रह अधिकरण हैं और उसके साथ साथ एक सौ अस्सी उसमें प्रकरण हैं। इस ग्रंथ में श्लोकों की संख्या कितनी बताई गई है? चार हजार। प्रथम अधिकरण में राजस्व संबंधी विषयों का वर्णन है और द्वितीय अधिकरण में नागरिक प्रशासन की विवेचना की गई है। वहीं पर देखा जाए फ्रेंड्स तृतीय और चतुर्थ अधिकरणों में क्या है? दीवानी, फौजदारी और व्यक्तिगत कानूनों का उल्लेख है। तो आप जो अर्थशास्त्र की जो विशेषता है उनमें जो मेन पंद्रह अधिकरण है उनको आप याद कर लीजिएगा और आप नोट कर लीजिए, बार बार रिवीजन करते रहिए। इन अधिकरणों से संबंधित भी कई बार एग्जाम्स में प्रश्न पूछे गए हैं। राजस्व से संबंधित प्रथम अधिकरण, नागरिक प्रशासन से संबंधित द्वितीय अधिकरण, कानून से संबंधित तृतीय और चतुर्थ अधिकरण। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स जो पांचवा अधिकरण है वह जो पांचवा अधिकरण है वह सम्राट के सभासदों और अनुचरों और कर्तव्यों दायित्वों का उल्लेख करता है। छठवें अधिकरण में राज्य के सप्तांगों, स्वामी, अमात्य, राष्ट्र, दुर्ग, बल, कोष और मित्र के रूप में उनके कार्यों का वर्णन है। तो आपको एग्जाम्स में पूछा जा सकता है कि अर्थशास्त्र में जो सप्तांगों का वर्णन है उनमें से कौन-कौन शामिल है, तो उसमें स्वामी यानी सम्राट, अमात्य, राष्ट्र, दुर्ग, बल, कोष और मित्र शामिल है। अंतिम नौ अधिकरणों में फ्रेंड्स विदेश की नीति, सैनिक अभियान तथा युद्ध में विजय के उपाय, शत्रु देश में लोकप्रियता प्राप्त करने के उपाय, युद्ध संधि के अवसर, विविध इत्यादि चीज़ों का विस्तृत रूप से वर्णन किया गया है। इनको आप याद कर लीजिएगा, आप इनको नोटबुक में लिख भी सकते हैं। फ्रेंड्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके आप इसका पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। फ्रेंड्स चाणक्य की अर्थशास्त्र की पांडुलिपि को खोजने खोजने वाला जो पहला पुरातत्वविद था वो कौन था? तो फ्रेंड्स वह थे आर एम शास्त्री। इस तरह से ऑप्शन है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र की तुलना किस यूरोपीय ग्रंथ से की जाती है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है फ्रेंड्स। अर्थशास्त्र की तुलना यूरोपीय ग्रंथ प्रिंस से की जाती है। इस तरह से ऑप्शन है इस प्रश्न का फ्रेंड्स सही उत्तर है। फ्रेंड्स यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, ताकि फ्रेंड्स जो आगामी परीक्षाएं हैं उनके लिए जो बच्चे पेपर देंगे उनको यह इम्पोर्टेंट वीडियो प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। राज्य के सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य का सातवां अंग कौन सा है? तो फ्रेंड्स अर्थशास्त्र में सप्तांग सिद्धांत यानी सात सिद्धांतों का उल्लेख है, उनमें से राज्य का जो सातवां अंग है वह है मित्र। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। सर्वप्रथम किस पुस्तक या ग्रंथ में कर्मचारियों को, जो शासन के कर्मचारी हैं उनको नगद वेतन का उल्लेख किया गया है? फ्रेंड्स वह है अर्थशास्त्र, जिसकी रचना चाणक्य ने किया था। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र में मगध साम्राज्य की मुद्रा क्या बताई गई है? जो अर्थशास्त्र है जिसको चाणक्य ने लिखा था उसमें मगध साम्राज्य की मुद्रा बताई गई है पण। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मौर्य वंश में कर्मचारियों का, जो शासन के कर्मचारी थे उनका अधिकतम वेतन कितना था? तो फ्रेंड्स उनका अधिकतम जो वेतन है वह है अड़तालीस हजार पण। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। मौर्य वंश का कोई भी कर्मचारी था उनमें से जो सबसे हाईएस्ट रैंक का कर्मचारी था उसका जो अधिकतम वेतन था वह था अड़तालीस हजार पण। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। राजकीय कृषि विभाग का अध्यक्ष कौन था? जो मौर्य वंश था उसका जो राजकीय कृषि विभाग था उसका अध्यक्ष कहलाता था सीता अध्यक्ष। इस तरह से ऑप्शन ए फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है। व्यापार और वाणिज्य का अध्यक्ष कौन था? तो मौर्य वंश में, मौर्य शासनकाल में फ्रेंड्स पांड्य अध्यक्ष जो था वह व्यापार और वाणिज्य का क्या होता था? अध्यक्ष होता था। कौटिल्य ने प्रत्येक राजा को क्या सलाह दिया है? फ्रेंड्स जो चाणक्य, जो कौटिल्य थे उन्होंने प्रत्येक राजा को कहा है कि उसको सर्वशक्तिशाली होना चाहिए, राजा को शक्तिशाली सेना रखनी चाहिए, उसके साथ साथ अत्यधिक संख्या में क्या जासूस रखने चाहिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स यह तीनों ही कथन सत्य हैं। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अर्थशास्त्र में कर संग्रहकर्ता को क्या कहा जाता था? अर्थशास्त्र में जो मौर्य वंश में कर का संग्रह करता था उसको क्या कहा जाता था? तो फ्रेंड्स उसको समाहर्ता कहते थे। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कौटिल्य के अनुसार कंटक शोधन का संबंध किससे है?
तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, फौजदारी न्यायालय कौटिल्य में कंटक शोधन कहलाता था। कंटक शोधन, इसको आप याद रखिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कौटिल्य ने राजा को किस कार्य विशेष के लिए किससे सलाह लेना आवश्यक बताया? क्या सलाह लेना? कोई भी कार्य यदि राजा करना चाहता है तो उसको मंत्रियों से सलाह लेना बहुत ही आवश्यक है। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अर्थशास्त्र में उल्लेखित प्रणय कर क्या है? प्रणय कर क्या है? तो मगध में जो प्रणय कर था वह एक आयात कर था। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मगध साम्राज्य में सर्वाधिक कर की दर किस पर लगाई जाती थी? तो फ्रेंड्स, जो मगध साम्राज्य में सर्वाधिक कर की दर थी वह समुद्री व्यापारियों पर लगाई जाती थी। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्राचीन भारतीय राज्य में अर्थशास्त्र में राज्य के कितने अंगों का उल्लेख है? तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, राज्य के सात अंगों का उल्लेख है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मेगस्थनीज, जो कि सेल्यूकस निकेटर ने एक राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था, वह आपको बताना है कब से कब तक चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहा। तो फ्रेंड्स, मेगस्थनीज 304 से 299 ईस्वी पूर्व तक चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहा था। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मेगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो friends, very very most important question है यह, एग्जाम्स में आने की बहुत ही ज़्यादा संभावना है। मेगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो फ्रेंड्स, मेगस्थनीज की पुस्तक है इंडिका, आप इसको याद रखिए, ऑप्शन डी सही उत्तर है। विशाख दत्त की जो पुस्तक है मुद्रा राक्षस, चाणक्य की जो पुस्तक है वह है अर्थशास्त्र, मेगस्थनीज की जो पुस्तक है वह है इंडिका। यह तीन जो किताबें हैं, तीन जो ग्रंथ हैं, वह इंपॉर्टेंट हैं किसके? आगामी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मेगस्थनीज के अनुसार प्राचीन काल में जो भारत था, प्राचीन भारत का जो समाज था वह कितने वर्गों में बटा हुआ था? तो फ्रेंड्स, जो प्राचीन भारत का समाज था वह कुल सात वर्गों में विभाजित था। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मेगस्थनीज के अनुसार भारतीय लोग किसकी पूजा करते थे? तो फ्रेंड्स, भारत के जो लोग थे वह डियोनिसियस और हेराक्लीज, यह दो गॉड की पूजा करते थे। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मेगस्थनीज के अनुसार पाटलिपुत्र का जो नगर प्रबंध था वह कौन करता था? फ्रेंड्स, मौर्य वंश की जो राजधानी थी वह थी पाटलिपुत्र, तो उसका जो नगर प्रबंध था वह किसके द्वारा किया जाता था? फ्रेंड्स, उसके लिए एक नगर परिषद थी। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा।
कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे फ्रेंड्स। मेगस्थनीज जो कि सेल्यूकस निकेटर का राजदूत जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था और 304 से लेकर के 299 ईस्वी पूर्व तक चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रुका था, उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे जिसने एक महत्वपूर्ण किताब इंडिका लिखी थी। तो फ्रेंड्स, मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य की राज्यसभा में भेजा गया यूनानी राजदूत था। उसके साथ साथ चंद्रगुप्त मौर्य की राज्यसभा में वह 304 ईस्वी से 304 ईस्वी पूर्व से 299 ईस्वी पूर्व तक रहा था। भारत में रहकर उसने जो देखा सुना उसको उसने अपनी किताब इंडिका में लिपिबद्ध किया था। मेगस्थनीज की जो इंडिका है उसके अंश उद्धरण में यूनानी रोमी, रोमी लेखक एरियन स्ट्रेबो प्लिनी की रचनाएं भी मिलती हैं। बढ़ते हैं कुछ और तथ्यों को देखते हैं मेगस्थनीज इंडिका से संबंधित, जैसे कि मेगस्थनीज के अनुसार जो भारत का समाज था उसमें कितने वर्ग थे? 7 वर्ग थे और उनमें से पहला था दार्शनिक, कृषक, शिकारी, व्यापारी, योद्धा, निरीक्षक और सभासद। भारत का जो समाज था इन 7 वर्ग में विभाजित था। मेगस्थनीज के अनुसार भारतीय यूनानी देवता डियोनिसियस और जिनको शिव कहा गया है, हेराक्लीज जिनको कृष्ण कहा गया है, वह क्या होते थे? भारत में मौर्य वंश के दौरान इनकी पूजा होती थी। तो मेगस्थनीज ने जो इंडिका लिखी थी वह भारत के समाज पर एक उल्लेखित विवरण है, उसको आप याद रखिए। जो कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं इंडिका के बारे में उनको भी आप नोटबुक में फ्रेंड्स लिख लीजिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उससे पहले और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं फ्रेंड्स। पाटलिपुत्र की विशेषता के बारे में जो जो चंद्रगुप्त मौर्य ने लिपिबद्ध किया है अपने इंडिका में, उससे संबंधित कुछ तथ्यों को देख लेते हैं। जैसे कि मेगस्थनीज ने पाटलिपुत्र का वर्णन इस प्रकार किया था कि जो पाटलिपुत्र है वह 80 किलोमीटर क्या था, लंबा था और 3 किलोमीटर क्या चौड़ा था। इसके चारों ओर 185 मीटर चौड़ी 30 हाथ की एक गहरी खाई थी। नगर क्या था, चारों ओर एक ऊंची दीवार से क्या था, घिरा था, जिसमें 64 तोरण थे और 570 बुर्ज थे। तोरण मतलब गेट, गेट यानी द्वार। नगर का प्रबंध एक नगर परिषद के द्वारा होता था जिसमें पाँच-पाँच सदस्यों की कितनी 6 समितियां थी। नगर के मध्य में, नगर के मध्य में क्या था, एक विशाल राजप्रसाद था। राजप्रसाद मतलब महल। मेगस्थनीज के अनुसार भव्यता, शान शौकत में सूसा तथा एक बताना के राजमहल भी उसकी तुलना नहीं कर सकते थे। इस प्रकार मेगस्थनीज के विवरण के आधार पर चंद्रगुप्त मौर्य के समय की राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक दशा, इन तीनों का ही विवरण उनकी इंडिका में मिलता है।
अर्थशास्त्र में राजकीय टकसाल का क्या अध्यक्ष कौन था? राजकीय टकसाल जहाँ पर सिक्कों की छपाई होती थी, सिक्के बनाए जाते थे, यानी जहाँ पर मुद्रण होता था, मुद्रा निर्मित की जाती थी, तो उसका जो अध्यक्ष था वह था फ्रेंड्स लक्षणाध्यक्ष। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। निम्न में से किस प्राचीन नगर के अवशेष कुम्रहार स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो फ्रेंड्स वह मौर्य वंश की राजधानी पाटलिपुत्र है, जिसके अवशेष हमें कुम्रहार स्थल से प्राप्त हुए हैं। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य वंश के नगर प्रशासन का जो विस्तृत विवरण है वह किस ग्रंथ में मिलता है? तो फ्रेंड्स वह है यूनानी राजदूत मेगस्थनीज की किताब है इंडिका, जिसमें मौर्य वंश के नगर प्रशासन का विस्तृत विवरण हमें देखने को मिलता है। किस दक्षिण भारतीय राज्य का विस्तृत उल्लेख मेगस्थनीज की इंडिका में किया गया है? तो फ्रेंड्स वह दक्षिण भारत का राज्य है चोल वंश। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का, ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य वंश का दूसरा शासक कौन था? तो फ्रेंड्स चंद्रगुप्त मौर्य का जो पुत्र था बिंदुसार, वह चंद्रगुप्त मौर्य का जो पुत्र था दूसरा, वह बिंदुसार, वह मौर्य वंश का क्या दूसरा शासक था। यूनानी लेखकों ने बिंदुसार को किस अन्य नाम से भी संबोधित किया है? तो बिंदुसार को अमित्रघात भी कहा गया है। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे फ्रेंड्स। मौर्य वंश के दूसरे शासक बिंदुसार से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र और मौर्य वंश का दूसरा शासक था। जैन ग्रंथों में बिंदुसार को सिंहसेन कहा गया है। जैन ग्रंथों में बिंदुसार को सिंहसेन कहा गया है। यूनानी लेखकों ने अमित्रघात कहा, यानी कि शत्रुओं का नाश करने वाला। वायु पुराण में बिंदुसार को भद्रासर नाम से संबोधित किया गया है। वहीं पर सीरिया का जो राजदूत था डाइमेकस, वह बिंदुसार के दरबार में आया था और यूनानी जो यात्री था मेगस्थनीज, वह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बिंदुसार ने सीरिया नरेश एंटियोकस से किन वस्तुओं की मांग किया था? तो फ्रेंड्स जो बिंदुसार था चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र, उसने अंजीर, दार्शनिक, मीठी मदिरा, इन तीनों ही वस्तुओं की मांग की थी। किससे? सीरिया नरेश एंटियोकस से। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, बिंदुसार किस मत का अनुयायी था? तो फ्रेंड्स बिंदुसार आजीवक मत का अनुयायी था। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में यह आया हुआ है। भारत में विभिन्न साम्राज्यों के जो राजा थे उनके, उन्होंने कौन-कौन से मत का संरक्षण किया, किस मत के अनुयायी थे, इससे संबंधित प्रश्न एग्जाम्स में कई बार पूछे जा रहे हैं, आप इनको याद रख लीजिए। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन, जैन धर्म को अपनाया था और बिंदुसार ने वहीं पर आजीवक मत को अपनाया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बिंदुसार का शासनकाल कब से कब तक था? तो फ्रेंड्स बिंदुसार का जो शासनकाल था वह दो सौ अट्ठानवे ईस्वी से दो सौ ईस्वी पूर्व तक था। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। सम्राट अशोक मौर्य वंश की राजगद्दी पर कब बैठा था? तो फ्रेंड्स, सम्राट अशोक मौर्य वंश का तीसरा शासक था और वह बिंदुसार का पुत्र था। वह जो गद्दी पर बैठा था दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व में। लेकिन इसका देखा जाए चंद्रगुप्त मौर्य का जो पौत्र था अशोक, उसका जो स्पष्ट शासन है वह दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व से प्रारंभ हुआ था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सम्राट अशोक को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो फ्रेंड्स, सम्राट अशोक को प्रियदर्शी, चंड अशोक और देवानाम प्रियम यानी इन तीनों ही नामों से जाना जाता है। तो इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अशोक का राज्याभिषेक कब हुआ था? फ्रेंड्स, अशोक का राज्य अभिषेक दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व में हुआ था। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अशोक का जन्म कब हुआ था? तो फ्रेंड्स, सम्राट अशोक का जन्म तीन सौ चार ईस्वी पूर्व में हुआ था। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। कलिंग का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? प्राचीन काल का सबसे भयानक युद्ध जिसमें लाखों लोग मारे गए थे और वह कलिंग का युद्ध दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। और यह युद्ध कलिंग और सम्राट अशोक यानी मगध साम्राज्य के बीच में युद्ध हुआ था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कलिंग का युद्ध का जो विवरण है वह अशोक ने किस शिलालेख में लिखवाया था? फ्रेंड्स, तो वह जो अशोक के तेरहवां शिलालेख है उसमें कलिंग युद्ध से संबंधित विवरण मिलता है। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। फ्रेंड्स, गत परीक्षाओं में यह एग्जाम्स पूछा गया है। इस तरह से यह एग्जाम्स बहुत ही मह-, यह जो क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कलिंग निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध था? तो फ्रेंड्स, कलिंग जो था वह सूती वस्त्र और जंगली हाथी, इन दोनों के लिए प्रसिद्ध है। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। ए और बी दोनों सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कलिंग युद्ध के पश्चात सम्राट अशोक ने कौन सी नीति अपनाई थी? तो फ्रेंड्स, कलिंग युद्ध में भीषण नरसंहार को देखते हुए सम्राट अशोक ने क्या धम्म घोष की नीति अपनाई, यानी धम्म विजय, धम्म विजय की नीति अपनाई थी। किस युद्ध के पश्चात? कलिंग युद्ध के पश्चात। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अशोक के पुत्र और पुत्री का क्या नाम था? तो फ्रेंड्स, अशोक के पुत्र का नाम था महेंद्र और पुत्री का नाम था संघमित्रा। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। किस शासक ने अपने को देवताओं का प्रिय कहलवाया था? तो वह फ्रेंड्स शासक था सम्राट अशोक, इसलिए उनकी उपाधि भी है देवानाम प्रियम।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अशोक ने किस नगर की स्थापना किया था? तो फ्रेंड्स अशोक ने श्रीनगर की स्थापना की थी। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अशोक के शासनकाल में धर्म और नैतिकता का अधिकारी कौन होता था? धर्म और नैतिकता का अधिकारी कौन होता था? तो फ्रेंड्स वह था धम्म महामात्र। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। किस शासक ने धम्म का प्रचार प्रसार किया था? तो फ्रेंड्स धम्म का जो प्रचार प्रसार है वह सम्राट अशोक ने किया था। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। श्रीलंका का शासक जो अशोक का समकालीन था। तो फ्रेंड्स श्रीलंका का जो तिस्सा था वह सम्राट अशोक का समकालीन था। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अशोक ने अपने शासन के कितने वर्ष के बाद लुम्बिनी की यात्रा किया था? लुम्बिनी जो कि गौतम बुद्ध जैन बौद्ध धर्म के संस्थापक का जो जन्म स्थान था लुम्बिनी, वहां पर अशोक अपने शासन के 10 वर्ष के बाद गया था। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। सम्राट अशोक ने नेपाल की तराई में किस स्तूप का निर्माण कराया था? तो फ्रेंड्स सम्राट अशोक ने कनक मुनि नामक जो स्तूप है उसका निर्माण नेपाल की तराई में कराया था। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। सम्राट अशोक ने कौन सा धर्म अपनाया था? तो फ्रेंड्स सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था, वह भी कलिंग युद्ध के पश्चात। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। तो फ्रेंड्स चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म अपनाया था, सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म, और जो बिंदुसार था सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र, उसने आजीवक मत को अपनाया था। किसके प्रभाव में आकर सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था? तो फ्रेंड्स वह था मोग्गालिपुत्तिस्सा। आप इसको याद रखिए। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। किस अभिलेख में अशोक को धर्म रक्षक यानी धम्म रक्षक के रूप में उल्लेखित किया गया है? तो फ्रेंड्स वह स्तूप है सांची स्तूप। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। बौद्ध ग्रंथ दिव्यदान के अनुसार किसने अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा दिया था? तो फ्रेंड्स वह था उपगुप्त। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। किस लघु शिलालेख से अशोक के बौद्ध धर्म का अनुयायी होने का सर्वप्रथम प्रमाण मिलता है? तो फ्रेंड्स वह अभिलेख है भाबू लघु शिलालेख। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बौद्ध धर्म ग्रहण करने के पश्चात अशोक के जीवन में क्या परिवर्तन आए थे? फ्रेंड्स जब सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया तो उन्होंने हिंसा छोड़ दिया था, हिंसा छोड़ दिया था, अहिंसा का पालन किया, मांस भक्षण का त्याग कर दिया, धम्म यात्राओं का उन्होंने प्रारंभ किया था। तो यह तीनों ही परिवर्तन सम्राट अशोक के जीवन में आए थे। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अशोक का विश्व इतिहास में प्रसिद्ध होने का मुख्य कारण क्या था? तो फ्रेंड्स अशोक की धम्म नीति के आधार पर वह विश्वविख्यात हुआ था। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है।
अशोक के किस अभिलेख में धम्म विजय का उल्लेख किया गया है? तो फ्रेंड्स वह अशोक का अभिलेख है तेरहवां शिलालेख। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। श्रीलंका के राजा को किसने बौद्ध धर्म की दीक्षा दिया था? तो फ्रेंड्स श्रीलंका के राजा को बौद्ध धर्म की दीक्षा अशोक के पुत्र महेंद्र ने दिया था। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। कलहण ने किस ग्रंथ की रचना किया है? Very very most important question है फ्रेंड्स। कलहण ने राजतरंगिणी जो ग्रंथ है उसकी रचना किया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अशोक के बारे में जानकारी किस स्रोत से मिलती है? तो फ्रेंड्स अशोक ने अपने शासनकाल में स्तंभ लेख, शिलालेख और गुहा लेख इन तीनों को ही निर्मित कराया था और उसमें अपने शासन से संबंधित नियमों, नीतियों और विजयों का उल्लेख कराया। उसी से अशोक के बारे में हमें जानकारी मिलती है। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने उच्चारित किया था? तो फ्रेंड्स वह थे जेम्स प्रिंसेप। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अब तक सम्राट अशोक के कितने अभिलेख ज्ञात हुए हैं? तो अब तक फ्रेंड्स 40 अभिलेख लगभग सम्राट अशोक से संबंधित ज्ञात हो चुके हैं। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। सम्राट अशोक ने कश्मीर के किस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था? तो फ्रेंड्स वह मंदिर है शैव मंदिर। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। सम्राट अशोक के अभिलेख की भाषा क्या थी? तो फ्रेंड्स सम्राट अशोक ने जितने भी अभिलेख लिखवाए थे उनकी भाषा थी प्राकृत अभिलेख, प्राकृत भाषा थी। यह एक जनभाषा थी। सम्राट अशोक के प्रथम अभिलेख की विषय वस्तु क्या है? तो फ्रेंड्स सम्राट अशोक ने जो अभिलेख लिखवाया उनमें प्रथम अभिलेख की विषय वस्तु है पशु बलि का निषेध। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। प्राचीन भारत में कौन सी लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी? तो फ्रेंड्स वह थी खरोष्टी लिपि। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। किस जगह से वृषभ शीर्ष वाला स्तंभ लेख मिला हुआ है? किस कैसा? वृषभ शीर्ष वाला स्तंभ लेख। तो फ्रेंड्स वह जगह है रामपुरवा। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। मौर्यकालीन न्याय व्यवस्था कैसी थी? तो फ्रेंड्स मौर्यकालीन जो न्याय व्यवस्था थी वह एक कठोर न्याय व्यवस्था थी। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य काल में किस प्रकार का दंड दिया जाता था? तो फ्रेंड्स मौर्य काल में अंगभंग, जुर्माना, मृत्युदंड, कारावास, ये सभी प्रकार के दंड दिए जाते थे। इस तरह से ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर है उपरोक्त सभी। मौर्य काल में सर्वोच्च न्यायाधीश कौन होता था? तो फ्रेंड्स मौर्य काल में जो सर्वोच्च न्यायाधीश है वह सम्राट होता था। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। अर्थशास्त्र में गूढ़ पुरुष किसे कहा जाता है? फ्रेंड्स अर्थशास्त्र में गूढ़ पुरुष कहा गया है गुप्तचरों को। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा।
धर्मस्थी किसे कहा जाता है? फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र में जो धर्मस्थी है वह किसे कहा जाता है? तो वह है फ्रेंड्स दीवानी न्यायालय को अर्थशास्त्र में धर्मस्थी कहा गया। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। नगरक निम्न में से किससे संबंधित है? जो नगरक है फ्रेंड्स वह निम्न में से किससे संबंधित है आपको बताना है। फ्रेंड्स जो नगरक होता था वह नगर पालिका का अध्यक्ष मौर्य प्रशासन में होता था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मौर्यकालीन नगर प्रबंधन के लिए कितनी समितियां थीं? तो फ्रेंड्स जो मौर्य काल में नगर प्रबंधन था उसमें छह समितियां होती थी। जो नगर परिषद थी उसके लिए कितनी? छह समितियां थी। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। फ्रेंड्स नगर प्रशासन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं। कुछ जो नगर की समितियां हैं उनसे बारे में छह समितियां थी, जिनमें से प्रथम समिति के द्वारा क्या उद्योग शिल्पों का निरीक्षण किया जाता था। द्वितीय समिति थी वह विदेशी यात्रियों के भोजन, निवास तथा चिकित्सा का प्रबंध करती थी। तृतीय समिति थी जन्म मरण का लेखा जोखा रखती थी। और जो चतुर्थ समिति थी वह नगर के व्यापार वाणिज्य का प्रबंधन करती थी। जो पांचवी समिति थी वह उद्योग निर्मित वस्तुओं का विक्रय का निरीक्षण करती थी। वहीं पर जो छठी समिति थी वह क्रय विक्रय वस्तुओं पर कर वसूल करती थी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर फ्रेंड्स। मौर्य काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई कौन सी थी? तो प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य काल में ग्राम प्रशासन अध्यक्ष को क्या कहा जाता था? तो ग्राम प्रशासन का जो अध्यक्ष था वह था ग्रामीणी। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। सौगौरा और महास्थान अभिलेख में किसके बारे में जानकारी मिलती है? तो फ्रेंड्स जो सौगौरा और महास्थान है उसमें मौर्य वंश के जो सीमांत प्रशासन है उससे संबंधित जानकारी मिलती है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अर्थशास्त्र में मौर्य वंश की पुलिस का क्या नाम था? तो जो अर्थशास्त्र में मौर्य वंश की पुलिस है उसको रक्षिण नाम दिया गया है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा फ्रेंड्स। मौर्य काल में गुप्तचर विभाग का जो अध्यक्ष था उसको क्या कहते थे? गुप्तचर विभाग था मौर्य काल में, उसका जो अध्यक्ष था उसको हम महामात्य सर्प कहते थे, महामात्य सर्प कहते थे। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। गुप्तचर व्यवस्था थी फ्रेंड्स मौर्य वंश में, और उसमें मौर्य काल के गुप्तचर विभाग का एक पृथक आमात्य था, उसके अधीन इस विभाग को रखा गया था और वह जो उसको क्या कहते थे, महामात्य पसर्प कहा जाता था। और गुप्तचरों को अर्थशास्त्र में गूढ़ पुरुष कहा गया है। अर्थशास्त्र में दो प्रकार के गुप्तचरों का उल्लेख है। पहला है संस्थागत, जो कि एक ही स्थान पर रहकर कार्य करते थे, लेकिन दूसरे हैं संचरा, जो कि भ्रमण करके गुप्तचरी करते थे। तो आप इनको याद रखिए, दो, संस्था और संचरा। मौर्य काल में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए तथा अपराधों की रोकथाम के लिए पुलिस भी थी, जिसको अर्थशास्त्र में रक्षिण कहा गया है।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। फ्रेंड्स, मौर्य काल में ग्राम सभा के कार्यालय का जो कार्य था वह कौन करता था? तो फ्रेंड्स, मौर्य सभा में जो मौर्य काल था उसमें ग्राम सभा थी जिसका अध्यक्ष ग्रामीणी होता था, लेकिन जो उसका कार्यालय का कार्य था वह गोप के द्वारा किया जाता था। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था किस पर आधारित थी? तो फ्रेंड्स, मौर्यकालीन जो अर्थव्यवस्था थी वह कृषि पर आधारित थी। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य काल में किन फसलों का उत्पादन होता था? तो फ्रेंड्स, मौर्य काल में सरसों, गेहूं, चावल, तिल, इन सभी फसलों का उत्पादन होता था। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मौर्य काल में किन पशुओं को पाला जाता था? तो फ्रेंड्स, मौर्य काल में भेड़, बैल, गाय, बकरी, इन सभी जानवरों को पाला जाता था। इस तरह से ऑप्शन ई इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चाणक्य की अर्थशास्त्र में किस प्रकार की भूमि का वर्णन है? फ्रेंड्स, चाणक्य की अर्थशास्त्र में कृष्ट भूमि, अकृष्ट भूमि और स्थल भूमि, इन तीनों ही प्रकार की भूमि का उल्लेख है। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। वह भूमि जिसमें बिना वर्षा के अच्छी कृषि भूमि हो सक, अच्छी कृषि हो सके, उस भूमि को क्या कहते थे? तो फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र में उस भूमि को अदेव मात्रक कहा गया। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? तो फ्रेंड्स, सुदर्शन झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य काल में भूस्वामी को क्या कहा जाता था? तो मौर्य काल में जो भूस्वामी था उसको क्षेत्रक कहा गया है। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। ब्रजभूमि किसकी देखरेख करने वाला अधिकारी था? तो फ्रेंड्स, जो ब्रजभूमिक था, ब्रजभूमिक वह पशुओं की भूमि की देखरेख करता था। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य काल में दूसरे की भूमि में कार्य करने वाले कृषक को क्या कहा जाता था? तो फ्रेंड्स, उनको काश्तकार कहा जाता था। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। सीमावर्ती दुर्गों की रक्षा करने वाला अधिकारी क्या कहलाता था? तो मौर्य काल में जो सीमावर्ती दुर्ग थे उनकी रक्षा अनंतपाल के द्वारा की जाती थी। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। दीवानी न्यायालय का जो न्यायाधीश था उसको मौर्य काल में क्या कहा जाता था? तो फ्रेंड्स, दीवानी न्यायालय का जो न्यायाधीश था उसको मौर्य काल में उसको मौर्य काल में व्यवहारिक कहा जाता था। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था में जिले का राजस्व वसूल करने वाला तथा उसका लेखा जोखा रखने वाला अधिकारी क्या होता था? तो जिले का जो राजस्व है उसकी वसूली युक्त के द्वारा की जाती थी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अशोक के बारहवें शिला अभिलेख में किन पदाधिकारियों का उल्लेख है? फ्रेंड्स, अशोक के बारहवें अभिलेख में इन सभी पदाधिकारियों का उल्लेख है, ब्रजभूमिक, स्त्राध्यक्ष महामात्य और धम्म महामात्य। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मौर्य सैन्य व्यवस्था किस पर आधारित थी? तो जो मौर्यकालीन जो सैन्य व्यवस्था थी उसमें रथ, गज यानी कि हाथी, अश्व और पैदल सेना, यह चारों प्रकार की सेना थी। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का, ऑप्शन ई इस प्रश्न का सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है, मौर्य सैन्य व्यवस्था में सेनापति का कितना वेतन होता था? तो मौर्य शासनकाल में जो सेनापति था उसका वेतन था अड़तालीस हजार पण। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। मौर्यकालीन सैन्य व्यवस्था में कितनी समितियां थी? तो मौर्यकालीन शासन व्यवस्था में कुल फ्रेंड्स छह सैन्य समितियां थी। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य काल में अकाल के दौरान की गई सहायता का उल्लेख हमें किस अभिलेख में मिलता है? तो फ्रेंड्स वह अभिलेख है सोहगौरा ताम्र अभिलेख। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। किस अभिलेख में चंद्रगुप्त मौर्य और सम्राट अशोक का उल्लेख है? तो फ्रेंड्स वह अभिलेख है जूनागढ़ का अभिलेख। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। किस स्तूप को सर्वश्रेष्ठ स्तूप माना जाता है? तो फ्रेंड्स जो सांची स्तूप है उसको सर्वश्रेष्ठ स्तूप माना गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सांची का स्तूप जो है उसका निर्माण किसने कराया है? तो फ्रेंड्स सांची स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बौद्ध परंपरा के अनुसार सम्राट अशोक ने कितने स्तूपों का निर्माण कराया था? तो फ्रेंड्स बौद्ध परंपरा के अनुसार सम्राट अशोक ने लगभग साठ हजार स्तूपों का निर्माण अपने शासनकाल में करवाया था। अगला प्रश्न है, सारनाथ के धमेख स्तूप का निर्माण किसने कराया था? फ्रेंड्स इसको भी सम्राट अशोक ने निर्मित कराया था। ऑप्शन ए इस प्रश्न का भी सही उत्तर होगा। स्थानीय कितने ग्रामों का एक समूह होता था? तो फ्रेंड्स स्थानीय जो होता था वह 800 गांवों का एक समूह कहलाता था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मौर्य शासन व्यवस्था का जनक किसे माना जाता है? तो फ्रेंड्स चंद्रगुप्त मौर्य, जिन्होंने मौर्य वंश की स्थापना किया था, उनको मौर्य शासन व्यवस्था का हम जनक मानते हैं। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। सारनाथ स्तंभ का निर्माण किसने कराया? फ्रेंड्स सारनाथ का जो स्तंभ है उसका निर्माण अशोक ने करवाया था। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य वंश की शासन व्यवस्था का स्वरूप कैसा था? तो मौर्यकालीन जो शासन व्यवस्था थी वह एक राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था थी। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्य वंश के उत्तराधिकारी क्या कहलाते थे? तो मौर्य वंश के जो उत्तराधिकारी थे फ्रेंड्स वह तीर्थ कहलाते थे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मौर्यकालीन प्रशासन व्यवस्था किस पर आधारित थी? तो फ्रेंड्स मौर्यकालीन जो प्रशासन व्यवस्था थी वह एक लोक कल्याणकारी शासन व्यवस्था थी। मौर्य काल में द्रोणमुख कितने ग्रामों का एक समूह होता था? तो फ्रेंड्स द्रोणमुख 400 गांवों का एक समूह होता था। मौर्य सम्राट अपने कार्यों का संपादन किसकी सहायता से करते थे? तो फ्रेंड्स मौर्यकालीन जो शासक थे वह मंत्री, अमात्य और अधिकारी, इन सभी की सहायता से अपना प्रशासन चलाते थे। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, सम्राट अशोक का साम्राज्य कितने प्रांतों में बटा था? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, पांच प्रांतों में सम्राट अशोक का साम्राज्य बटा हुआ था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अवंती प्रांत की राजधानी क्या थी? तो फ्रेंड्स अवंती की राजधानी थी उज्जैनी। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कलिंग प्रांत की राजधानी क्या थी? तो फ्रेंड्स कलिंग की राजधानी थी तोसली। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सन्निधाता के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है जो सन्निधाता था वह अशोक के शासनकाल के दौरान जो राजकीय द्वारपाल होते थे उनको कहा जाता था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अशोक के सारनाथ स्तंभ में कौन-कौन से पशु हैं? तो फ्रेंड्स जो सारनाथ स्तंभ है उसमें अश्व, सिंह, वृष, हाथी यह चारों ही जानवर थे। इस तरह से ऑप्शन ई इस प्रश्न का सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। किस अभिलेख से अशोक के कलिंग युद्ध की जानकारी मिलती है? फ्रेंड्स जो अशोक का तेरहवां शिलालेख है उससे अशोक के और कलिंग के मध्य जो युद्ध हुआ था उसकी जानकारी हमें मिलती है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य वंश की राजधानी पाटलिपुत्र का आधुनिक नाम क्या है? तो फ्रेंड्स जो आधुनिक पटना है वह प्राचीन समय में पाटलिपुत्र था, जो कि मौर्य वंश की राजधानी थी। मौर्य वंश में किस शासक को पिता का पुत्र और पुत्र का पिता कहकर संबोधित किया जाता है? फ्रेंड्स वह शासक था बिंदुसार। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। इसका जो कथन है उसका कारण यह है कि जो बिंदुसार है वह सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य जो कि एक महान शासक थे उनका पुत्र था, और सम्राट अशोक जो कि एक महान शासक थे उनका पिता था। तो इसीलिए पिता का पुत्र यानी चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र और अशोक यानी पुत्र का पिता बिंदुसार को कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सम्राट अशोक की मृत्यु कब हुई थी? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए 232 ईस्वी पूर्व में सम्राट अशोक की मृत्यु हुई थी। अर्थशास्त्र में मौर्यकालीन प्रशासनिक व्यवस्था किन इकाइयों में बटा था? तो फ्रेंड्स मौर्य काल में जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वह चक्र, आहर, गांव इन सभी में विभाजित थी। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य भारत में मौर्य वंश का शासनकाल कब से कब तक था? Very very most important question है फ्रेंड्स, इसको आप नोट कर लीजिएगा। मौर्य वंश का जो शासनकाल है वह 322 ईस्वी पूर्व से 185 ईस्वी पूर्व तक था। जो मौर्य वंश की स्थापना किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी, और मौर्य वंश का अंतिम शासक था बृहद्रथ, जिसकी पुष्यमित्र शुंग ने हत्या कर दी थी और शुंग वंश की स्थापना किया था कब? 185 ईस्वी पूर्व में, 185 ईस्वी पूर्व में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है बृहद्रथ। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा।
मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या किसने किया था? तो फ्रेंड्स बृहद्रथ का जो सेनापति था पुष्यमित्र शुंग, उसने बृहद्रथ यानी कि मौर्य वंश का अंतिम शासक था, उसकी हत्या किया और उसके पश्चात शुंग वंश की स्थापना किया था। ऑप्शन ए इस तरह से इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। मौर्य वंश के पतन के पश्चात कौन सा वंश मगध में स्थापित हुआ था? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए शुंग वंश। शुंग वंश की स्थापना किसने किया था? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है पुष्यमित्र शुंग। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। सम्राट अशोक के पश्चात मौर्य वंश का राजा कौन बना था? तो फ्रेंड्स मौर्य वंश का राजा था कुणाल मौर्य, जो कि अशोक का पुत्र था। अशोक के पश्चात वह मौर्य वंश का राजा बना था। बौद्ध धर्म की स्थापना किसने किया? तो फ्रेंड्स बौद्ध धर्म की स्थापना गौतम बुद्ध ने की थी। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो फ्रेंड्स गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी नामक जगह पर हुआ था। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। सम्राट अशोक जिसने बौद्ध धर्म अपनाया था, वह अपने राज्य सिंहासन पर बैठने के 10 वर्ष पश्चात लुम्बिनी नामक स्थान पर गया था। यह भी प्रश्न कई बार एग्जाम्स में आया हुआ है फ्रेंड्स। जैन धर्म की स्थापना किसने की थी? तो फ्रेंड्स जैन धर्म की स्थापना किसने? ऋषभ देव ने की थी। इस तरह से ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। जैन धर्म के यह पहले तीर्थंकर थे। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो फ्रेंड्स महावीर स्वामी जैन धर्म के क्या उनसे 24वें तीर्थंकर थे। इनका जन्म कुंडलवन जो कि बिहार में है वहां पर हुआ था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो फ्रेंड्स गौतम बुद्ध का जन्म 563 ईस्वी पूर्व में हुआ था। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। गौतम बुद्ध का जन्म और महावीर स्वामी का जन्म बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इनको आप जरूर याद रखिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? तो फ्रेंड्स 24वें तीर्थंकर थे जैन धर्म के महावीर स्वामी, 24वें तीर्थंकर थे। इनका जन्म 599 ईस्वी पूर्व में हुआ था। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। और बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध का जन्म 563 ईस्वी पूर्व में हुआ था। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी कौन से नंबर के तीर्थंकर थे? तो फ्रेंड्स महावीर स्वामी 24वें तीर्थंकर यानी अंतिम तीर्थंकर थे जैन धर्म के। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो फ्रेंड्स गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति बोध गया नामक जगह पर हुई थी, वर्तमान में बिहार में आता है। गौतम बुद्ध को किस वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो फ्रेंड्स वह वृक्ष है बरगद का पेड़। इसके नीचे गौतम बुद्ध को कठोर तपस्या के पश्चात ज्ञान की प्राप्ति हुई थी।
गौतम बुद्ध के गृह त्याग की घटना क्या कहलाती है? फ्रेंड्स, बौद्ध धर्म में गौतम बुद्ध से संबंधित चार महत्वपूर्ण घटनाओं को आप जरूर याद रखिए। उनमें से पहली घटना है गृह त्याग की घटना। बौद्ध ग्रंथों में हम इसे महाभिनिष्क्रमण के रूप में जानते हैं। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो फ्रेंड्स, गौतम बुद्ध ने अपना जो पहला उपदेश है वह सारनाथ नामक जगह पर दिया था। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। फ्रेंड्स, जैन धर्म, बौद्ध धर्म यह मौर्य वंश के शासनकाल के समय बहुत ही महत्वपूर्ण रूप से उभरे हुए थे और एग्जाम्स में मौर्य वंश से संबंधित और गौतम बुद्ध से संबंधित, जैन धर्म से संबंधित, इनसे मिलते जुलते प्रश्न कई बार एग्जाम से पूछे जाते हैं। इसलिए हम इस वीडियो में जैन धर्म और बौद्ध धर्म से संबंधित कुछ जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं हम इसमें हल कर रहे हैं। फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। गौतम बुद्ध के जीवन में ज्ञान प्राप्ति की जो घटना है उसको क्या कहलाते हैं? तो गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है और वहीं पर गौतम बुद्ध के जीवन में जो ज्ञान प्राप्ति की घटना है उसको धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन नाम दिया गया है। गौतम बुद्ध का देहांत कहाँ पर हुआ था? तो फ्रेंड्स, गौतम बुद्ध का जो देहांत है वह कुशीनगर नामक जगह पर हुआ था, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में है। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध के देहांत को बौद्ध ग्रंथ में क्या कहा गया है? तो गौतम बुद्ध का जो देहांत है उसको बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा गया। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। फ्रेंड्स, महाभिनिष्क्रमण की जो घटना है वह गृह त्याग की घटना है। आप इसको याद रखिए, गृह त्याग की घटना। धर्म चक्र प्रवर्तन किसकी? ज्ञान प्राप्ति की घटना है और महापरिनिर्वाण गौतम बुद्ध के देहांत की घटना है। इनको आप याद रखिए, चारों ही कथन बहुत ही महत्वपूर्ण है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्न में से कौन सा ग्रंथ गौतम बुद्ध से संबंधित है? तो फ्रेंड्स, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, यह तीनों ही ग्रंथ गौतम बुद्ध के जीवन से संबंधित है। इस तरह से ऑप्शन डी फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के पहले तीर्थंकर कौन थे? तो फ्रेंड्स, जैन धर्म के पहले तीर्थंकर थे ऋषभदेव, जिन्होंने जैन धर्म की स्थापना किया था। अगला प्रश्न है, भारत के उत्तर पश्चिम भारत में पाए जाए पाए गए अभिलेख की लिपि क्या है? तो फ्रेंड्स, जो उत्तर पश्चिम में अभिलेख पाए गए हैं सम्राट अशोक से संबंधित, उनकी जो लिपि है वह है खरोष्ठी लिपि। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। जैन शब्द का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह क्या होता है? तो फ्रेंड, जैन धर्म का शाब्दिक अर्थ होता है विजेता। इसका जो शाब्दिक अर्थ है जिन, जिन का अर्थ होता है विजेता। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जैन मत के संस्थापक को क्या कहा जाता है? तो जैन धर्म के जो सन्यासी हैं उनको जैन ग्रंथों में तीर्थंकर कहा गया है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। जैन धर्म के मूल संस्थापक या मूल प्रवर्तक कौन थे? तो फ्रेंड्स जैन धर्म के जो मूल संस्थापक थे वह थे ऋषभदेव। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। जैन धर्म के त्रिरत्न के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो फ्रेंड्स जैन धर्म के त्रिरत्न में सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण, इन तीनों को ही शामिल किया गया है। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का फ्रेंड सही उत्तर है उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्न में से कौन सा सिद्धांत जैन धर्म से संबंधित है? तो फ्रेंड्स जैन धर्म से संबंधित सिद्धांतों में त्रिरत्न, अणुव्रत, पंच महाव्रत, यह तीनों सिद्धांत शामिल हैं। पंच महाव्रत में सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, यह पांचों ही सिद्धांत पंच महाव्रत में आते हैं। ऑप्शन डी इस प्रश्न का फ्रेंड सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जैन धर्म में उपवास से प्राण त्याग की घटना क्या कहलाती है? तो उपवास के द्वारा जो प्राण त्याग किया जाता है जैन धर्म में वह संलेखना कहलाता है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अशोक के शासनकाल में स्तंभों पर शिलालेख का जो उद्देश्य था वह क्या था? तो फ्रेंड्स जो अशोक के शासनकाल में स्तंभ बनाए गए थे उनमें जो शिलालेख थे जिनमें लिखा जाता था उनको इसलिए कि राजकीय प्रतीक के रूप में उनमें लिखा जाता था। जैसे युद्ध में कोई जीत है उनको शिलालेख में उल्लेखित किया जाता था, कोई राजकीय उपदेश है उसको भी शिलालेख में लिखा जाता था। तो इस तरह से फ्रेंड्स यह तीनों ही कार्यों के लिए शिलालेख उपयोग किए गए हैं। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है उपरोक्त सभी। अशोक ने स्तंभ शिलालेख का निर्माण किस पत्थर से किया है? तो फ्रेंड्स जो अशोक के शिलालेख हैं वह बलुआ पत्थर के बने हुए हैं। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। अशोक के स्तंभ शिलालेख में कौन से कौन सा फूल बना हुआ है? जो सारनाथ का स्तंभ है ना फ्रेंड्स, उसमें आप देखोगे तो कमल का फूल बना हुआ है। इस तरह से ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में किसे लिया गया है? तो फ्रेंड्स भारत का जो राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है वह क्या है? सारनाथ का स्तंभ है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में सत्यमेव जयते जो लिखा है वह किस ग्रंथ से लिया गया है? तो फ्रेंड्स वो जो मुंडक उपनिषद है हमारा, उससे जो सत्यमेव जयते लिखा हुआ है उसमें वह सारनाथ के स्तंभ में राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह जो हमारा उसमें उल्लेखित किया गया है। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य के महल निर्माण में प्रयुक्त प्रमुख सामग्री क्या थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य का जो महल था राजप्रसाद, उसमें लकड़ी मुख्य रूप से उपयोग की गई है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं फ्रेंड्स। मौर्य वंश की राजधानी थी पाटलिपुत्र और कुम्रहार में महलों का निर्माण हुआ था। अगला तथ्य है, चंद्रगुप्त मौर्य का जो महल है वह ईरान के आर्किमेनियन महलों से प्रेरित था। उनमें यानी कि लकड़ी का उपयोग ज़्यादा किया गया है, लकड़ी का उपयोग प्रमुख रूप से किया गया है। मेगस्थनीज ने इस महल का व्याख्यान मानव जात की सबसे बड़ी रचनाओं के रूप में किया है।
अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में अंकित सत्यमेव जयते किस लिपि में लिखा हुआ है? तो जो सत्यमेव जयते है मुंडक उपनिषद से लिया गया है, यह देवनागरी लिपि में हमारे राष्ट्रीय प्रतीक सारनाथ स्तंभ में लिखा गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मौर्य काल के मृदभांडों के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो फ्रेंड्स, जो मौर्य काल के मृदभांड यानी मिट्टी के जो बर्तन थे वह उत्तरी काले पॉलिशदार मृदभांड होते थे। इस तरह से ऑप्शन है इस प्रश्न का सही उत्तर है। फ्रेंड्स, मगध जो था वह उत्तर में है और जो मृदभांड थे वह काले कलर के थे, काले थे जिनमें पॉलिश किया हुआ था, इस वजह से इनको उत्तरी काले पॉलिशदार मृदभांड कहा जाता है। एग्जाम से बहुत ही ज़्यादा बार फ्रेंड्स यह क्वेश्चन आया हुआ है। कला ये जो कि आर्ट एंड कल्चर का यह एक प्रश्न है, तो इसको आप याद रखिए। बहुत ही ज़्यादा बार एग्जाम्स में यूपीएससी में स्पेशली यह यूपीएससी में एग्जाम्स में आया हुआ है। किस क्षेत्र को चंद्रगुप्त मौर्य विजित नहीं कर पाया था? तो फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य केरल को विजित नहीं कर पाया, ना ही उत्तर प्रदेश के राज्यों को और ना ही तमिलनाडु को, यानी कि दक्षिण में चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव कम रहा है। इस तरह से ऑप्शन डी फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही उत्तर है, उपरोक्त सभी, इन किसी को भी वह विजित नहीं कर पाए थे। किस शासक ने सेल्यूकस निकेटर को 500 हाथी दान दिए थे? तो फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस निकेटर को 500 हाथी दिए थे। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य की पत्नी का क्या नाम था? तो फ्रेंड्स, सेल्यूकस निकेटर की पुत्री से विवाह किया था किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने। उसकी पुत्री का नाम था हेलेना। ऑप्शन है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म की किसी किस विधि से जैन धर्म की किस विधि से प्राण त्याग किया था? फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म की संलेखना विधि से अपने प्राण त्याग किए थे। इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। और संलेखना विधि में क्या होता है? उपवास के द्वारा, उपवास के द्वारा यानी भूखे और प्यासे रह करके अपने प्राणों का त्याग किया जाता है। अगला प्रश्न है, सम्राट अशोक ने किस धर्म को सबसे ज़्यादा संरक्षण दिया था? तो फ्रेंड्स, सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म का संरक्षण किया था। इस तरह से ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आजीवक संप्रदाय को किसने संरक्षण दिया था? तो फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य का जो पुत्र था बिंदुसार, उसने आजीवक संप्रदाय को संरक्षण दिया था। तो इस तरह से मौर्य वंश के जो सबसे महत्वपूर्ण शासक थे चंद्रगुप्त मौर्य, उन्होंने जैन धर्म अपनाया था। बिंदुसार ने आजीवक संप्रदाय का संरक्षण यानी आजीवक मत को अपनाया था और वहीं पर सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया था। इन तीनों को आप याद रखिए फ्रेंड्स, नोटबुक में लिख लीजिए। बहुत ही ज़्यादा बार यह प्रश्न आए हुए हैं एग्जाम्स में। Very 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 most important question है यह एग्जाम्स के लिए, आप इनको जरूर याद रखिए। पुष्यमित्र शुंग ने किस वंश की स्थापना किया था? तो फ्रेंड्स, पुष्यमित्र शुंग जो था उसने मौर्य वंश का पतन करके मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या करके शुंग वंश की स्थापना किया था। ऑप्शन डी इस तरह से इस प्रश्न का सही उत्तर है। एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व में, ईस्वी पूर्व मतलब बीसी, ईस्वी पूर्व में, ईस्वी पूर्व में शुंग वंश की स्थापना किया था।
वर्तमान में कलिंग किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स जो कलिंग था प्राचीन समय का, वह वर्तमान में कहाँ पर है? उड़ीसा में। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। प्राचीन भारत में कुल कितने महाजनपद थे? तो फ्रेंड्स प्राचीन भारत में कुल 16 महाजनपद थे। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कुल कितने सिंह यानी शेर हैं? तो फ्रेंड्स भारत का जो राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है सारनाथ का स्तंभ, सारनाथ का स्तंभ है जिसमें कुल 4 शेर हैं, सिंह हैं। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। किस वंश का साम्राज्य फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा विस्तृत था? फ्रेंड्स मौर्य वंश का जो शासन था वह सबसे ज़्यादा विस्तृत था। तो इस तरह से ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। तो फ्रेंड्स आप सभी को यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको ऐसे ही जीके के वीडियो के नोटिफिकेशन है सबसे पहले प्राप्त हो सके। धन्यवाद।